नमस्कार, मैं तबारक और आप लोग सच 22 बिहार देख रहे हैं। देखिए, इस वक्त हम बनमनखी में हैं और ये बनमनखी का जिस जगह में हम लोग खड़े हैं, बहुत ही इस जगह का ऐतिहासिक मतलब पुराना इतिहास रहा। भगवान नरसिंह जी का यहाँ पर ये मंदिर है और ऐसा बताया जाता है कि यहीं पर जो है उनका अवतार हुआ था ना, इसी जगह पे अवतार हुआ था। और हमारे साथ बातचीत करने के लिए यहाँ पर एक हैं हैं साथ में भैया हमारे और हम जानने का कोशिश करेंगे कि क्या इनका जो है इतिहास रहा, तमाम चीज़ें हम आपको बताएंगे। क्या नाम है भैया आपका?
विजय राउत।
आप यहीं के हैं?
हाँ बनमनखी के हैं इसी जगह का सिकलीगढ़ धरारा।
अच्छा, कौन सा मंदिर है ये?
भगवान नरसिंह का है भक्त प्रहलाद मंदिर के नाम से जाना जाता है।
अच्छा, क्या इनका इतिहास रहा?
इतिहास जहाँ तक हम लोग अपने बचपन से देखते आ रहे हैं भगवान का जो खम्बा है नरसिंह अवतार का जब हम लोग छोटा थे तब से ही देख रहे हैं इनमें हम्म, है।
इधर देख के बोलिए। नाम बोलिए अपना।
विजय राउत बनमनखी सिकलीगढ़ धरारा।
अच्छा, घर कहाँ हुआ आपका? आप यहीं आसपास के हैं?
हाँ आसपास के नहीं इसी वार्ड के हैं।
क्या इनका इनका क्या मतलब इतिहास रहा पुराना?
पुराना इतिहास यही है कि हम लोग बचपन से इसको जान रहे देख रहे हैं और ये भगवान नरसिंह का अवतार खम्बा है और भक्त प्रहलाद मंदिर के नाम से जाना जाता है इस एरिया में। बहुत दूर तक इनका नाम है और सच है ये सचमुच अद्भुत है और सच है। और इनके अंदर छोटा थे तब यहाँ पे छेदा हुआ करता है खम्बा में।
चलिए वो हम स्क्रीन पर आपको दिखा देंगे, वो आपको दिख जाएगा।
हाँ हाँ तो उसमें हम लोग छोटा थे तो पैसा और गिट्टी गिराया करते थे और उसके अंदर कान लगा के सुना करते थे तो वो आवाज़ आता था। अब तो ये धीरे धीरे विस्तार हुआ है तो इनका छेदा जो है ब्लॉक हो गया है अंदर से और बहुत पावरफुल मंदिर है। बाकी तो हमसे भी जो ज़्यादा एज में बड़ा है वो और ज़्यादा बताएँगे। हम लोग
कितना दिन पुराना इतिहास रहा इनका?
बहुत पुराना है। मान लीजिए हमारा छियालीस सैंतालीस साल का एज है और उस समय से हम लोग जान रहे हैं तो उससे पहले जो थे वो उससे भी ज़्यादा जानते होंगे।
यहीं पे भगवान नरसिंह का अवतार हुआ था।
जी जी जी। और बहुत पावरफुल मंदिर है ये। हम लोग का आस्था है और विश्वास भी पूरा है।
हम लोग जान, जानना चाहते हैं और कुछ उसका क्या इतिहास जुड़ा रहा, जिस तरह से बताया जाता है कि भगवान नरसिंह का अवतार हुआ, हिरण्यकश्यप का वध हुआ, क्या कुछ मतलब कहानी रहा?
देखिए उतना तो हम लोग जो देख रहे हैं वही बताएँगे, हमसे ज़्यादा तो हमारे पूर्वज जानते थे। ऐतिहासिक जगह है वहाँ, महल का भी जगह है वहाँ पे। कौन जगह है विक्रम बाबू? वो उसको कौन जगह बोलते हैं? वहाँ जहाँ पे वो सेट बना हुआ है। हाँ इसका बहुत बड़ा एरिया है, उस एरिया में भी इसका क्षेत्र है बहुत बड़ा, टीली है, पहाड़ जैसा पूरा। और वहाँ भी है, महल था, नीचे दबा हुआ है।
अच्छा, तो ये जो मंदिर बना है वो आपको स्क्रीन पर हम दिखा देंगे, ये कब बना है?
हम्म। कौन इसमें बना था मंदिर? छः हज़ार छः में छः में निर्माण हुआ मंदिर का।
अच्छा, क्या कुछ धार्मिक मान्यताएं यहाँ से जुड़ा हुआ है?
हम्म। धार्मिक मान्यता यही है कि यहाँ पे होलिका जलती है और जो यहाँ पे सबसे पहला त्यौहार बनमनखी का इस मंदिर का यही है।
भव्य मंदिर है ये और यहाँ पे होलिका जलती है और यहाँ यही मेन पर्व है इस मंदिर का, जो हम लोग धूमधाम से मनाते हैं, लाखों के दो लाख के भीड़ में आदमी हर साल।
हर साल। होलिका दहन होता है यहाँ पर।
हाँ यहाँ।
होलिका दहन क्यों होता है?
हम्म, यही बात तो होलिका दहन के लिए अब तो हम उतना नहीं बता सकते हैं, उससे ज़्यादा हम।
भैया हैं, उनसे भी हम बातचीत करेंगे और आपको बताने का हम लोग प्रयास करेंगे। क्या नाम हुआ आपका?
जी मेरा नाम विक्रम कुमार ऋषि है।
क्या धार्मिक मान्यताएं यहाँ पर, यहाँ से जुड़ा हुआ है?
यहाँ की बहुत सारे धार्मिक मान्यता है। यह वह धरती है जिस जगह पे भगवान विष्णु का अवतार नरसिंह अवतार हुए हैं। यह टाइम भी वही टाइम है कि पूरे ब्रह्मांड की देवी देवता इस टाइम में इस जगह पर मौजूद थे। जब भगवान नरसिंह जब हिरण्यकश्यप की वध किया इस जगह पर तो उसका जो नरसिंह रूप था तो वह शांत नहीं हो रहा था। तो सभी देवी देवता बोला कि हे प्रहलाद, तुम जाओ अपने हरि को मनाओ, उसको शांत करो, चूँकि अगर यह शांत नहीं हुआ तो सृष्टि में बहुत बड़ा उथल पुथल मच जाएगा। तो भक्त प्रहलाद गए, उनके सामने हाथ जोड़े, हे प्रभु, जो हुआ सो हुआ, जिनको आप मारे उन्हें आप मोक्ष प्रदान करें और कृपया आप शांत हो जाए। वह बोले प्रहलाद, तो भगवान उनके बात को माने तो वह शांत हुए। तो यहाँ पर सभी देवी देवता ने उन पर फूल बरसाए थे। या वही जगह ये जो पत्थर आप देख रहे हैं,
चलिए वो स्क्रीन पर दिख जाएगा।
यह पत्थर कोई साधारण पत्थर नहीं है। यह कंपास जो है, यह हिरण्यकश्यप की कारागार वाला जगह है। यह कारागार वाली जगह है, जेल घर जिसको कहते हैं। तो उस जेल घर में यह हीट पत्थर थे, इसे छूने के बाद आदमी जल जाते थे। ये वो पत्थर है। तो जब देखा कि हमने प्रहलाद को पानी में फेंकवाया तो प्रहलाद बच गए, हाथी से कुचलवाया तो प्रहलाद बच गए, सांप की विष पिलाए तो प्रहलाद बच गए, होलिका की गोद में बैठाए तो प्रहलाद बच गए। तो उनके मन में यह बहुत बड़ा दुविधा था हिरण्यकश्यप का। तो उसी समय नारद आके उनसे बोले थे कि हे राजन, आप प्रतिशोध जिनसे लेना चाहते हैं वह व्यक्ति जो है आपके पुत्र के अंदर में छुपा हुआ है, विष्णु कहीं नहीं है, विष्णु आपके पुत्र के अंदर में है, प्रहलाद के अंदर में। प्रहलाद मर जाएगा तो विष्णु भी मर जाएगा, आपका प्रतिशोध पूरा हो जाएगा। तो कहते नहीं, विपरीत बुद्धि बिना से काल, तो जब बुद्धि विपरीत हो जाए तो ईश्वर से भला कोई आज तक जीता है?
नहीं,
तो यही हुआ, तो बुद्धि विपरीत दिशा में हुआ, तो जिसके चलते जो है हिरण्यकश्यप मारे गए।
वध हो गया। अच्छा
क्योंकि हम लोग जो है सब संपूर्ण यहाँ के वासी बनमनखी सहरसा ये सब सब उन्हीं के राज में रह रहे हैं, हिरण्यकश्यप के राज में बसे हुए हैं।
अच्छा, ये जो मतलब पूरा एरिया है उन्हीं का एरिया में है।
जी जी जी, यहाँ से लेकर नेपाल बड़ा क्षेत्र तक उनका एक छोटा भाई था हिरण्याक्ष, जो पृथ्वी उठा के पृथ्वी को नष्ट करना चाह रहे थे, उनका क्षेत्र बड़ा था नेपाल और हम लोग जो है इधर मगध क्षेत्र में है तो यहाँ का राजा हिरण्यकश्यप थे और उधर आपका जो है, क्या कहता है बड़ा क्षेत्र में वह हिरण्याक्ष थे वहाँ के राजा। तो हिरण्याक्ष मारे गए थे उस टाइम तो जिसके प्रतिशोध के चलते हिरण्यकश्यप भी मारा गया।
होलिका दहन यहाँ पे हर साल होता है।
जी, हर साल होता।
कितना लोग आते हैं, कहाँ कहाँ से आते हैं यहाँ?
बहुत लोग आते हैं, उसका अगर संख्या में अगर गिनाए तो कम है सर, बहुत ज़्यादा लोग, काफ़ी भीड़ होता है।
काफ़ी भीड़ होती है।
आपको
अच्छा, क्या कुछ लोगों का यहाँ पर मिन्नतें जुड़ी होती हैं? लोग अपना जिनको श्रद्धा है तो मानते हैं यहाँ पर, पूरा होता है?
जी। जी जी, आप तो छोड़िए पत्रकार महोदय लोगों को, आप सही टाइम पर आए हुए हैं। आप दो मिनट जो है आप वेट लीजिए, दो मिनट आप दोनों आदमी यहाँ पर बैठ जाइए, आप कुछ अच्छा सकारात्मक विचार अपने मन में सोचिए, फिर आपको यहाँ का फीलिंग पता चलेगा। अभी से लेके अभी चार के लगभग टाइम हो रहा है, अभी से जो है न सूर्य अस्त होने तक यहाँ पर भगवान स्वयं विराजमान रहते हैं। और इस समय जो भी व्यक्ति कोई भी मन्नत मांगते हैं उनका मन्नत पूरी होते हैं, सबका होता है, जो भी व्यक्ति मांगते हैं।
सबका पूरा होता है। कितना पुराना, कितना साल पुराना इतिहास रहा होगा इनका?
ये बहुत पुराना इतिहास है। या हम तो लास्ट युग में जा रहे हैं, यानी जिसको समय जी।
आपके दादा या परदादा की अब कुछ कुछ तो आइडिया होगा, चर्चा होती होगी ना?
जी जी जी, ये बहुत पुराना इसका इतिहास रहा है। ये जो झुका हुआ पत्थर जो देख रहे हैं, ये ब्रिटिश टाइम में जब ब्रिटिश सरकार जा रहे थे तो भारत का सभी इम्पोर्टेंट सब चीज़ लेके तो वह चले गए विदेश, तो इसको भी ले जाना चाह रहे थे, तो उस इसको जो है वह उखाड़ नहीं पाए, झुका हुआ है, उन्हीं के बदौलत ये झुका हुआ है। ये उन्हीं का झुकाया हुआ, इसका कोई अंत नहीं है, ये कहाँ तक अनंत है ये।
अच्छा, अभी जो मंदिर की बात करें तो इसका कितना मतलब ये रेडियस है, कितना जगह है यहाँ पर?
ये पूरा जगह इसी का है, तो समय बदलता गया, जिसका दखल कब्जा हुआ उसका होते गया। चूँकि पहले तो समय इतना फास्ट था नहीं, अब तो समय फास्ट है। अब तो लोग एक एक इंच को लोग हिसाब किताब कर के रखते हैं कि भाई एक इंच है तो मेरा है। चूँकि यह समस्त राज्य हिरण्यकश्यप की है। यह भक्त प्रहलाद की नगरी में सभी प्रजा लोग हैं, जितने भी हैं सब भक्त प्रहलाद के प्रजे हैं।
क्या नाम हुआ आपका?
जी, मेरा नाम विक्रम कुमार ऋषि।
चलिए विक्रम जी, बहुत बहुत धन्यवाद। इधर एक भैया हैं, बहुत हंस रहे हैं।
जाने दीजिए।
कहाँ से आए, कहाँ से आए हैं?
यही घर है लोकल मंदिर के बगल में घर है।
अच्छा, यहीं पर आए हैं।
यहीं पे रहते ही घर यही है।
अच्छा, क्या कुछ आप लोगों को इसके इतिहास के बारे में पता है? आप तो पढ़े लिखे हैं, युवा हैं।
इतिहास के बारे में पता है वही जान रहे हैं हम लोग सब बचपन से कि यहाँ पे नरसिंह भगवान का अवतार था। प्रहलाद जी को बचाने के लिए आए थे। अब इसके आगे इतने जानते हैं हम बहुत शुरू से हम लोग यहाँ पे हैं तो हम लोग इतने तो मानते हैं जानते हैं। मंदिर के बगल में घर है हम लोग लगभग चौबीस में से बीस घंटा समय मंदिर पे दे देते हैं।
कहीं ना कहीं तो ऐतिहासिक पन्नों में तो इनका तो जिक्र कहीं ना कहीं दर्ज होगा ना, है ना?
हाँ जी ज़रूर ज़रूर है है ज़रूर है। इनके ना फ़िल्म भी है इन पे जो फ़िल्म है वो प्रहलाद भगवान वाला।
अच्छा,
वहाँ से भी फ़िल्म देखे तो कितना जानकारी यहाँ के लिए मिला।
कौन सा फिल्म है?
वो नरसिंह भगवान वाला फ़िल्म जो है जिसमें प्रहलाद भगवान बच्चा रहते हैं वो वाला।
अच्छा क्या लोगों की यहाँ पे मिन्नतें पूरी होती हैं?
जी एकदम बिल्कुल एकदम आप सच्चे दिल से जो मांगिएगा पूर्ण हो जाएगा। एकदम बहुत बहुत पवित्र जगह है यहाँ पे। कहते हैं कि जब नरसिंह भगवान विष्णु विष्णु भगवान जो थे नरसिंह भगवान उसको बचाने के लिए जब आए थे प्रहलाद भगवान को तो नरसिंह भगवान का रुद्र अवतार जो था उसको शांत कराने के लिए यहाँ पे सभी देवी देवी देवता आए थे। महादेव विष्णु भगवान जितना भी ब्रह्मा जी थे सब आए थे। वो किन्हीं से भी नहीं माने। अंत में प्रहलाद भगवान वो बच्चे से उसी से माने। तो यह वह पवित्र जगह है जहाँ सभी देवता देवी देवताओं को आना पड़ा था। वो ऐस, ये ऐसा पवित्र जगह है।
चलिए और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ से जो जुड़ी इतिहास है वो हम आपको दिखाने का कोशिश करेंगे, तब तक आप बने रहिए। भैया आपका?
तो मेरा नाम चंद्र किशोर यादव है, जो मैं नरपतगंज से हूँ और यहाँ बनमनखी जो है मेरा ननिहाल पड़ता है।
अच्छा, क्या कुछ इस यहाँ की बात करें तो क्या इतिहास रहा, कुछ जानकारी आप लोगों को?
इतिहास में तो सबको नरसिंह अवतार के बारे में जितना अपने देश में जितना दसों अवतार है सबके बारे में सब जानते हैं।
धार्मिक मान्यताओं की अगर बात करें तो क्या जुड़ी यहाँ से?
हाँ धार्मिक मतलब वही जो है नरसिंह अवतार जो मेन है, जो जहाँ भगवान नरसिंह अवतार मतलब लिए थे। ये यहाँ कहने का मतलब ये है लोगों का जो ये खम्भ दिख रहा है तो ये बिल्कुल वही सत्य है और वही खम्भ है जिनको अभी तक लोग मानते आए हुए हैं।
हिरण्यकश्यप का वध किया था नरसिंह अवतार से।
हाँ नरसिंह अवतार से जितना लोग मानते हैं अभी हमारे जितना भी हम लोग को
भगवान विष्णु भगवान विष्णु जो ना हिरण्यकश्यप का वध किया था नरसिंह अवतार लेके, ठीक है, यहीं पर।
क्या बोले भैया आप बोलिए।
यहाँ चारों ओर गुफा है, इसके अंदर भी गुफा है, ठीक है, देख रहे हैं?
नीचे में।
हाँ।
हाँ नीचे में गुफा है, देखिए चारों किनारे में गुफा देखो ढक दिया गया है, ठीक है।
अच्छा
बहुत पवित्र स्थल है पूर्णिया का, ब्रह्मनिकी का धरोहर है, ठीक है। यहाँ आप पूरा आ सकते हैं, घूम फिर सकते हैं, सभी श्रद्धालु आके पूजा कर सकते हैं। मंदिर भी है जस्ट पीछे है, देख लीजिए, भव्य, बहुत भव्य मंदिर है।
अच्छा, बाहर से भी लोग आते हैं, मतलब आप अपना जिला का तो खैर ठीक है, कहाँ से हैं आप लोग?
हम लोग बाहर से ही आए हैं, हम जस्ट यहाँ से हैं, पूर्णिया के रानी पतरा से हैं।
डिस्ट्रिक्ट की बात करें, अलग डिस्ट्रिक्ट या अलग स्टेट?
हाँ अलग डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे जितना भी है ना, नियर बाय जितना भी डिस्ट्रिक्ट है, जैसे कि आपका अररिया हो गया, कटिहार हो गया, पूर्णिया से आता ही है, और जितना बगल का डिस्ट्रिक्ट सब आता है यहाँ पर।
चलिए धन्यवाद।